हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। शर्ट की कटिंग सिंपल तरीके से किस तरह से करते हैं आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए दोस्तों शर्ट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है सत्ताईस इंच, सीना है उनचालीस इंच, शोल्डर अठारह इंच, आस्तीन इक्कीस इंच और कॉलर है पंद्रह इंच। तो इन्हीं नापों से दोस्तों आज हम शर्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से डबल करके फोल्ड करके यहाँ पर बिछा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक सीधी लाइन करेंगे। शर्ट की लंबाई है सत्ताईस इंच, तो इसमें एक इंच प्लस करेंगे क्योंकि दोनों तरफ दबाव रहेगा हाफ हाफ इंच। पौने दो इंच यहाँ पर प्लेट के लिए लेंगे। इसके बाद शोल्डर डाउन का निशान लगाएंगे। शोल्डर है अठारह इंच, तो यहाँ पर सवा दो इंच पे निशान लगाएंगे। आर्म होल रखेंगे सीना का चौथा हिस्सा, उसमें पौन इंच माइनस कर लेंगे और नौ इंच पे रखेंगे। कॉलर है पंद्रह इंच, तो ढाई इंच और एक सूत लेंगे कॉलर के लिए यहाँ से। इसके बाद हला रखेंगे ढाई इंच। इसके बाद शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर का हाफ होगा नौ इंच, तो यहाँ पर हम इस तरह से नौ इंच पे इंची टेप को रखेंगे, यहाँ पर निशान लगाएंगे। उसके बाद हाफ इंच मार्जिन के लिए लेंगे। इसके बाद यहाँ पर भी शोल्डर का हाफ रखेंगे, ये देखिए नौ इंच, और अंदर की तरफ हाफ इंच माइनस करेंगे आर्म होल को शेप देने के लिए। इसके बाद यहाँ पर सीने का निशान लगाएंगे। सीना है उनचालीस इंच और चौथा हिस्सा करेंगे तो पौने दस इंच, और यहाँ पर हम सवा दो इंच लूजिंग देंगे तो बारह इंच, यहाँ से हम बारह इंच लेंगे। सेम निशान बॉटम में भी लगाएंगे। इसके बाद बॉटम से सीना तक जब शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे। देखिए हल्का राउंड करेंगे क्योंकि ये मीडियम फिटिंग शर्ट है, तो ये देखिए राउंड फंटी को इस तरह से रखेंगे। इसके बाद ओपन शेप देने के लिए यहाँ पर दो इंच पे निशान लगाएंगे और इस तरह से हम ओपन शेप दे देंगे। यहाँ पर हाफ इंच पे इस तरह से निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर दबाव रहेगा, और आर्म होल को इस तरह से राउंड करेंगे। यहाँ पर कॉलर को भी राउंड करेंगे।
इसके बाद बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ से किनारे से हम जितना फ्रंट में सीना का निशान लगाए हैं लूजिंग के साथ, उसका हम हाफ़ इंच माइनस करके निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हम साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाएँगे। उसके बाद इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए जहाँ पर निशान बनाए हैं, यहाँ पर फ्रंट को रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पर हम बैक डाउन का निशान लगाएँगे शोल्डर ज्वाइंट के लिए। तो यहाँ पर हम इस तरह से साढ़े तीन इंच लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर ढाई इंच या फिर दो इंच या फिर तीन इंच तक ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है आप कितना लेंगे। तो मैं यहाँ पर साढ़े तीन इंच ले रहा हूँ। उसके बाद इस निशान को यहाँ किनारे पे रखेंगे। यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाएँगे बैक में, तो शोल्डर का हाफ होगा नौ इंच और हाफ इंच मार्जिन के लिए तो यहाँ पर साढ़े नौ इंच। उसके बाद यहाँ पर बॉटम की जब कटिंग करेंगे तो यहाँ पर दो सूत छोड़ते हुए कटिंग करेंगे और यहाँ पर लाकर मिलाएँगे। यहाँ पर सेंटर का कट लगाएँगे। इसके बाद आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम आस्तीन की कटिंग करेंगे तो इस तरह से डबल करके पहले फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक बार और फोल्ड करेंगे। आस्तीन की लंबाई है 21 इंच, तो इसमें एक इंच माइनस करेंगे क्योंकि यहाँ पर हम दो इंच का कफ लगाएँगे। तो यहाँ पर हम 20 इंच पे निशान लगाएँगे आस्तीन की लंबाई का।
यहाँ पर आर्म होल डाउन का निशान लगाएँगे चार इंच पे और आर्म होल रखेंगे यहाँ पर नौ इंच। तो यहाँ पर हम कितना है देख लेते हैं। ये देखिए एक सूत यहाँ पर कम पड़ रहा है एक पॉइंट, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर हम नौ इंच रखते हैं आर्म होल, लेकिन हमारा एक सूत यहाँ पर कम पड़ रहा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर हम मोरी का निशान लगाएँगे छह इंच। इसके बाद यहाँ पर हम जब शेप देंगे मोहरी से आर्म होल तक तो राउंड फंटी से ही देंगे और हल्का राउंड करेंगे। ये देखिए इस तरह से हम राउंड फंटी को रखेंगे, यहाँ पर राउंड कर लेंगे। यहाँ पर सेंटर का कट लगाएँगे। उसके बाद यहाँ पर हम दो पल्ले उठाएँगे, यहाँ से दो पल्ला नीचे रहेगा। उसके बाद इस तरह से हम फोल्ड करेंगे। यहाँ पर चाक पट्टी का निशान लगाएँगे तो यहाँ पर हम लेंगे सवा पाँच इंच और इसकी जब कटिंग करेंगे तो हाफ इंच अंदर की तरफ कटिंग करेंगे। इसके बाद एक साइड को हम डाउन करेंगे। यहाँ पर हमने चाक पट्टी का कटिंग किया है, ये देखिए इस तरह से, तो उसके अपोजिट साइड को डाउन करेंगे। इसके बाद शोल्डर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम शोल्डर की कटिंग करेंगे और इस तरह से डबल करके यहाँ पर फोल्ड करेंगे। यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले इसको देख लेते हैं, हम बैक को कितना डाउन किए हैं शोल्डर ज्वाइंट के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए हमने साढ़े तीन इंच ये देखिए बैक को डाउन किया है शोल्डर ज्वाइंट के लिए। तो इसी हिसाब से हम शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे। तो यहाँ पर हम साढ़े तीन इंच में दो इंच प्लस करेंगे तो साढ़े पाँच इंच, तो हम शोल्डर की चौड़ाई जो है साढ़े पाँच इंच रखेंगे। तो यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच लेंगे। सेम निशान यहाँ पर भी लगा लेंगे साढ़े पाँच। इसके बाद शोल्डर की लंबाई का निशान लगाएँगे तो शोल्डर का हाफ होगा नौ इंच और इसमें हाफ इंच मार्जिन का प्लस करेंगे तो साढ़े नौ। तो यहाँ पर हम साढ़े नौ इंच लेंगे। सेम निशान यहाँ पर भी लगा लेंगे साढ़े नौ। इसके बाद यहाँ पर हम दो सूत एक्स्ट्रा लेंगे।
यहाँ पर कालहर का निशान लगाएंगे। हमने फ्रंट में कालहर के लिए लिया था ढाई इंच और एक सूत, तो यहाँ पर हम दो सूत प्लस कर लेंगे और पौने तीन इंच एक सूत पे निशान लगाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हम दो सूत क्यों प्लस किए हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने दो सूत एक्स्ट्रा निशान लगाया है, इसलिए हम यहाँ पर दो सूत प्लस करके निशान लगाए हैं। इसके बाद ऊपर जो हाला रहता है उसके लिए यहाँ पर हम पौने दो इंच लेंगे, क्योंकि हमारा जो कालहर है पंद्रह इंच है। अब यहाँ पर हम जब शोल्डर की चौड़ाई को शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से दोस्तों शर्ट की सिंपल कटिंग आप भी कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।